हेलो दोस्तों, संस्कृत की TGT PGT की तैयारी के लिए आज का हमारा पहला प्रश्न है, नीति शतकानुसार मूर्खों का आभूषण है मौन, हार, वाचालत्व, पुस्तक। तो इसका सही उत्तर है मौन। नीति शतक का शतक के जो रचनाकार हैं भर्तृहरि, उन्होंने लिखा है विभूषणम मौनम पंडितानाम, अपंडितों का विभूषण जो है वो है मौन। क्या है? मौन। अगला प्रश्न ले लेते हैं, मनुष्य का कौन सा भूषण स्थायी है? स्नान, परिष्कृत वाणी, हार या विचार? तो इसका सही उत्तर है परिष्कृत वाणी। मनुष्य का उन्होंने कहा है क्षीयन्ते खिल भूषणानि सततम वाग्भूषणम भूषणम, नीति शतककार भर्तृहरि ने लिखा है नीति शतक में, और यह सोलहवां श्लोक है नीति शतक का। अगला प्रश्न है, सर्वे गुणाः कांचनमाश्रयन्ते सूक्ति किस ग्रंथ से संबंधित है? नीति शतकम, वैराग्य शतकम, मेघदूतम, श्रृंगार शतकम। तो इसका सही उत्तर है नीति शतकम। सर्वे गुणाः कांचनमाश्रयन्ति कहां पर मिलता है ये? ये नीति शतक का जो अर्थ पद्धति है उसके तैंतीसवां श्लोक है यह कि सभी गुण जो है वो पैसे में आश्रित है, ऐसा नीति शतककार ने कहा है। अगला प्रश्न लेते हैं, संसार में सबसे अधिक मनोहर तथा कष्टकारक कौन है? यह नीति शतक में किसको बताया गया है? ज्ञान को, रमणी को, यश को, आभूषण को। तो इसका सही उत्तर है रमणी को। संसार में सबसे अधिक मनोहर कष्टकारक किसको बताया गया है नीति शतक में? रमणी को। अगला प्रश्न लेते हैं, नलचंपू में सबसे पहले किसकी स्तुति की गई है? शंकर की, विष्णु की, कामदेव की, सरस्वती की। तो इसका सही उत्तर है शंकर की। महाकवि त्रिविक्रम भट्ट ने नलचंपू के मंगलाचरण में शिव पार्वती की सबसे पहले स्तुति की, उसके बाद कवि की प्रशंसा, उसके बाद दुष्ट की निंदा, उसके बाद वाल्मीकि, व्यास, बाण तथा गुणाढ्य की कविता की प्रशंसा की है। अगला प्रश्न देख लीजिए, त्रिविक्रम भट्ट का वंश है शांडिल्य, भरद्वाज, अत्रि, गर्ग। तो इसका सही उत्तर है शांडिल्य। त्रिविक्रम भट्ट जो कि नलचंपू के रचनाकार है और इनका वंश क्या बताया गया है? शांडिल्य। अगला प्रश्न ले लेते हैं, नलचंपू का उपजीव्य ग्रंथ है महाभारत, रामायण, वासवदत्ता, बृहत कथा। तो इसका सही उत्तर है महाभारत। महाभारत का वन पर्व जो है वो नलचंपू का उपजीव्य ग्रंथ है। अगला प्रश्न लेते हैं, बाहुक पात्र है नलचंपू, कादंबरी, मेघदूत, नैषधीय चरितम। तो इसका सही उत्तर है नलचंपू। बाहुक जो है वो नलचंपू में नल के जो सेनापति हैं वो हैं राजा नल जो है वो निषद देश के राजा हैं और इनके पिता का नाम वीरसेन और माता का नाम रूपवती है। अगला प्रश्न लेते हैं, शालीय शब्द में प्रत्यय है घ, अण, छ, खय। तो इसका सही उत्तर है छ। शालीय शब्द में वृद्धाच्छ सूत्र से छ प्रत्यय होके छ को ई आदेश होकर शालीय, इसी तरह मालीय, तदीय, यदीय, युष्मदीय, अस्मदीय आदि शब्द बनते हैं।
अगला प्रश्न देख लीजिए, ब्राह्मणी शब्द में कौन सा प्रत्यय है? नीश, नीप, नीन, क्तिन। तो इसका सही उत्तर है नीश। जातेरस्त्री विषयादयोपधात सूत्र से, कौन से सूत्र से? जातेरस्त्री विषयादयोपधात से नीश प्रत्यय यहां पर होता है, जिसका ई रहता है जातिवाचक शब्दों में, जैसे ब्राह्मणी, गोपी, मानुषी, सिंघी, मृगी, व्याघ्री, भल्लुकी, महिषी, शूकरी, गर्धवी आदि पदों में नीश प्रत्यय होता है। तो आज के लिए इतना ही, बने रहिए हमें हमारे साथ TGT PGT की तैयारी के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।